नमस्कार दोस्तों, Radiography Simplified में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है COHERENT SCATTERING। ये इस सीरीज़ का तीसरा भाग है। आज हम COHERENT SCATTERING के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, इस सीरीज़ की दो video मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, आप उनको ज़रूर देखिएगा। Let's start with the definition first. A interaction in which incident X-ray photon undergoes a change in direction without change in wavelength or energy. देखिए, इस प्रकार के interaction के अंदर इंसिडेंट x ray photon जब matter के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो उनकी wavelength और energy में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं आता, लेकिन हाँ, उनकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, वो स्कैटर्ड हो जाते हैं। इस प्रकार के interaction को हम unmodified, classical या elastic scattering भी कहते हैं। COHERENT SCATTERING दो प्रकार की होती हैं, Rayleigh scattering and Thomson scattering. Rayleigh scattering के अंदर incident x ray photon whole atom के साथ इंटरेक्ट करता है, जबकि Thompson scattering के अंदर इंसिडेंट x ray photon electron के साथ इंटरेक्ट करते हैं। It occur at low energy level. इसका मतलब अगर इंसिडेंट x ray photon की energy less than 10 kilo electron volt है, तभी इस प्रकार के interaction की संभावनाएं उत्पन्न होती हैं। चलिए COHERENT SCATTERING को डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जब इंसिडेंट x ray photon जिनकी energy 10 kilo electron volt से कम होती है, जब एटम के साथ इंटरेक्ट करते हैं तो उनको वाइब्रेट करते हैं। वाइब्रेशन की इसी स्टेज को हम एक्साइटेशन स्टेट बोलते हैं। जब यही एटम अपने नॉर्मल स्टेट में वापस आते हैं या अपने अनडिस्टर्ब स्टेट में वापस आते हैं तो ये energy रिलीज़ करते हैं in the form of x-ray photon in a different direction. इनकी energy और wavelength incident x ray photon की energy और wavelength के बराबर होती है। इस प्रकार की स्कैटरिंग को हम Rayleigh scattering बोलते हैं। लेकिन अगर यही प्रक्रिया तब हो जब इंसिडेंट x ray photon electron के साथ इंटरेक्ट करे, तब हम इसको Thompson scattering बोलेंगे। This is the only type of interaction of X-ray and matter that do not cause ionisation. देखिए, यहाँ पर इंसिडेंट x ray photon की energy बहुत कम होती है, इसीलिए वो electron की binding energy को ओवरकम नहीं कर पाता या उसको डिसलॉज नहीं कर पाता और किसी भी प्रकार का energy ट्रांसफ़र नहीं होता है। क्योंकि यहाँ पे energy ट्रांसफ़र नहीं होता, इसलिए यहाँ पर कोई भी ionisation नहीं होता। It only effect is change the direction of incident x-ray photon. इस स्कैटरिंग में इंसिडेंट x ray photon की केवल डायरेक्शन बदलती है, लेकिन इसकी wavelength और energy में किसी भी प्रकार का कोई बदलाव नहीं होता। ये केवल 5% होता है, इसीलिए इसका diagnostic radiology में कोई भी महत्व नहीं है।
Another important thing is that it occur at low energy level. इसका मतलब इस interaction की संभावनाएं तभी ज़्यादा होती हैं जब इंसिडेंट x ray photon की energy 10 किलो electron वोल्ट से कम होती है। Coherent scattering basically depend upon two things. It will increase with first low atomic number, second lower photon energy. बस यही था आज का video. अगर आपको video पसंद आया हो तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलेगा ताकि आपको मेरे आने वाले video के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। Thanks for watching. जय हिंद।